बॉलिट की कभी नाम चीने अक्ट्रेस रही दिव्या भारती की आज पुर्णेती थी है 5 अपरेल 1993 को अपनी अपार्टमेंट की बिल्लिंग से गिर कर उनका निधन हो गया अगर आज वो जिवित होती तो 46 साल की हो जाती 25 फरवरी 1974 में उनका जन मुंबई में हुआ था दिव्या ने बहुत कम समय में सिरेमा की दुनिया में काफी नाम कमा लिया था उन्होंने दिवाना, विश्वात्मा, शोला और सबनुम, शत्री और दिल का कसूर समेथ 22 फिल्मों में काम किया उनका फिल्मी सफर तेल्गू सिरेमा से शुरू हुआ, हिंदी के साथ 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 की फिल्मों में भी काम किया 90 के दशक की खुबसूरत और टैलेंटेड एक्ट्रिस थी दिव्या भारती 5 अपरिल 1993 कोने साल की दिव्या की अचानक मौत हो गई थी उनकी रहे समय मौत ने इंडस्टी में तब संसनी फला दी, उनकी मौत आज भी एक पहली है दिव्या भारती ने साजीत नाडिया वाला से शादी की, उनकी शादी का खुलासा मौत के बाद हुआ था दिव्या भारती आज भले ही इस दुनिया में नहीं है, लेकिन साजीत की जंदगी में दिव्या हमेशा रहेंगी साजीत और दिव्या का प्यार किसी चुपा नहीं है, दिव्या भारती फिल्म पर बड़े ही जादोई पारी खेल कर गई वो दौर था 1989 का महस साड़े 14 साल की उमर में खूपसर दिव्या को राधा का संगम फिल्म की हिरोईन चुल लिया गया आखिरकार साउथ के जरिय दिव्या को बॉल्यूड में एंट्री मिल ही गई विश्वात्मा से शुरू हुआ दिव्या का सफर दिवाना तक पहुचते पहुचते पुर्देश को अपना दिवाना बना चुका था नब्बे के दशक की शुरूआत में दिव्या बॉलिट पर राज कर रही थी लेकिन वो अंदर से परिशान थी कई कराकारों के साथ उनके नाम जोड़ जा रहे थे वहीं कहते हैं जल्दी दिव्या भारती और साजी नाडिया वाला ने शादी कर ली लेकिन इस शादी को बागी दुनिया से छुपा कर रखा फिर एक दिन अचानक आई संसनी खेस खबर पांच अप्रेल 1993 को पांचवी मंजिल से गिर कर दिव्या की मौत हो गई जिन हालात में दिव्या की मौत हुई थी हर कोई हैरान था मीडिया में तरह तरह की बाते हो रही थी कोई इसे हाथसा बता रहा था कोई इसे खुदखुशी बता रहा था तो कोई इसे हत्या तक बता रहा था तो कोई उनकी मौत को अंडरवल से जोड रहा था कहीं ये खवर छप रही थी दिव्या हाथसे के वक्त गहरे नशे में थी दिव्या की मौत की केस में मुंबई पुलिस ने भी लंबे समय तक जाच की घरवालों से लेकर कई लोगों से पूछतास हुई लेकिन पांस साल की जाच में कोई नतीजा नहीं निकला 1999 में केस की फाइल बंद कर दी गई और दिव्या भारती का मौत का राज आज तक राजी है